हेलो फ्रेंड्स, आज हम सिखाएँगे आपको designer baju बनाना, जिसके लिए हमने बाजू की कटिंग पहले से ही कर ली है। और सबसे पहले आपको बाजू की लंबाई बताते हैं हम। जैसे बाजू की जो लंबाई है तैयार, वो बारह इंच है, जिसमें एक इंच एक्स्ट्रा है, जिसे हम अंदर मोड़ेंगे। अब हम क्या करेंगे, पहले हम बीच से बाजू को कट कर लेंगे। और देखिए, मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, जैसे हम इसमें दो इंच का डिज़ाइन लगाएँगे तो दो इंच कपड़ा हम इसमें से कम कर देंगे। बाजू हमने नॉर्मल की तरह ही कट की है, हम एक इंच इधर मोड़ देंगे अंदर को और एक इंच इधर मोड़ देंगे, जिससे हमारा ये, जैसे हमें दो इंच का इसमें डिज़ाइन लगाना है। अगर हम दो इंच का डिज़ाइन भी लगा देंगे और बाजू को भी प्रॉपर इतना ही रखेंगे तो फिर बाजू बड़ी बैठेगी। या तो आप कटिंग करते टाइम कम कर कट करें, जैसे हम अपने आर्म होल से डेढ़ इंच ज़्यादा लेते हैं तो मैं इसको एक इंच के बराबर आधा इंच मैंने ऊपर नीचे फोल्ड किया है और आधा इंच ही मैंने ऊपर फोल्ड किया है, तो टोटल एक इंच हो गया एक साइड को, तो हमारा एक इंच इसमें कम हो गया और एक इंच दूसरी बाजू में कम हो जाएगा, तो टोटल दो इंच कम हो जाएगा इसमें। तो फिर हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। फिर हमारी बाजू जितनी हमें चाहिए, जैसे हम सात इंच आर्म होल कट करेंगे तो हमें डेढ़ इंच ज़्यादा लेना होता है बाजू के लिए कपड़ा, और जैसे हम छः इंच कट करेंगे तो भी हमें डेढ़ इंच ज़्यादा लेना होता है, यानी कि चौथा हिस्सा और उसमें आधा इंच एक्स्ट्रा। अब ये हो गई हमारी दोनों बाजू अच्छे से तैयार, आप देख सकते हैं। अब ये कम हो गई हैं दो इंच इसमें। अब हम क्या करेंगे, हम डोरी लेंगे और पेपर लेंगे जिससे हम डिज़ाइन बनाएंगे। तो ये हमने डोरी ले ली है और डोरी की लंबाई हम ढाई से दो इंच के बराबर रखेंगे। ये देखिए, जैसे कि ये मेरी दो से थोड़ी सी एक्स्ट्रा है, तो इतनी ही मैं सारी डोरियाँ कट कर लूँगी इसी से नाप नाप के, ऐसे एक बार में हम कट के, लेकिन नाप नाप के ही लें डोरी को, ताकि जब हम इन्हें लगाएं तो कोई भी डोरी छोटी बड़ी ना पड़े। और कोई पेपर ले लीजिए और यहाँ से भी हम इसको ऐसे ही मोड़ेंगे। और मोड़ने के बाद सारी डोरियाँ कट करके और एक साइड को रख लेंगे, फिर हम आपको इसे लगाना बताएंगे। तो ये हमने कट कर ली है पूरी डोरी। अब ये हम पेपर ले लेंगे, पेपर आप कोई भी ले लीजिए। तो मैंने ये अपनी जो हमारी बाजू है उससे करीबन एक इंच ज़्यादा लिया है, लंबाई में नापना है ना हमको, ये लंबाई में लगानी है तो एक इंच ज़्यादा लेना है अपनी बाजू से जितनी भी लंबाई है। अब इसको हम डोरी को लगाएंगे और देखिए इसमें थोड़ा-थोड़ा गैप देंगे हम, आधा से थोड़ा सा एक्स्ट्रा, तो इस तरीके से इसको हम लगाएंगे। एक हमने लगा दी है और दूसरी को भी हम सेम इसी के पास रख के और आधा इंच का गैप दे देंगे ऐसे। और जितनी भी डोरियां हैं सभी को हमें एक समान ही लगाना है। ये देखिए, तो मैंने ये लगा दी हैं और दूसरी जो साइड है इसकी, उसके ऊपर भी लगानी होंगी, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो समझने में।
तो यहाँ से देखिए मैंने ये यहाँ तक पूरी लगा के और इनको कंप्लीट करके फिर मैं आपको एक साइड इसकी दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने एक साइड को लगा ली है ये डोरी। अब हम क्या करेंगे कि हम दूसरी साइड को भी ऐसे ही रखेंगे और इसके अंदर डोरी को डाल के, देखिए मैंने डोरी के अंदर डोरी को डाला और इस पेपर की जो चौड़ाई है वो मैंने ढाई इंच ली है, आधा आधा इंच सिलाई में चला जाएगा थोड़ा थोड़ा, और ये हमारी रह जाएगी दो इंच की प्रॉपर तैयार। तो मुझे इस तरीके से इसको जोड़ना है, ये देखिए यहाँ से, तो यहाँ तक देखिए हम इसको लगा लेंगे पूरा, और यहाँ से भी इसको लगा लेंगे। तो इसको भी हम पूरा कंप्लीट करके आपको दिखाते हैं। तो देखिए ये मैंने पूरी लगा के तैयार कर ली है, आप देख सकते हैं ये इस तरीके से डोरी बन गई है हमारी। अब हम क्या करेंगे कि हम अपनी बाजू लेंगे और बाजू को इस तरीके से सीधा कर लेंगे। ये देखिए यहाँ से मैंने बाजू को एकदम सीधा करके रखा है और जहाँ से हमने लूप्स को लगाया था वहीं तक लगा के हम इसको कंप्लीट कर देंगे। यानी कि आपको एक्स्ट्रा डोरी नहीं दबानी है, जितनी हमने सिलाई लगाते टाइम दबाई थी उतने में ही हमको ये लगा के कंप्लीट करनी है। ये हो गई। अब हम दूसरी साइड भी ऐसे ही रखेंगे दूसरी बाजू को। अब हमारी जो दो इंच चौड़ाई है वो मिल गई है बाजू की, और पूरे में लगा के इसको भी हम कंप्लीट करेंगे। ये देखिए लगाने के बाद फिर नीचे से इसको हम मोड़ देंगे। एक्स्ट्रा अगर आप जैसे हमने एक इंच एक्स्ट्रा लेना होता है अपनी बाजू की लंबाई से, तो उसको कट करके हम निकाल देंगे। जैसे आपको एक्स्ट्रा दिख रहा है ये एक्स्ट्रा ज़रूर लें ताकि बाद में छोटा ना पड़े। तो हमने उसको निकाल दिया है। अब ये पेपर निकाल देंगे सबसे पहले हम। देखिए यहाँ से ये पूरा पेपर हम निकाल के अलग कर देंगे। तो पेपर को मैंने निकाल दिया है, आप देख सकती हैं बाजू बहुत अच्छे तरीके से हमारी बन के कंप्लीट है। दूसरी बाजू भी हमें ऐसे ही बनानी है। अब जो हमारा ये कपड़ा है इसको हम अंदर की साइड को ऐसे मोड़ देंगे। इसको हम इतना मोड़ेंगे, थोड़ा सा मोड़ के फिर हम इस पर तुरपाई कर लेंगे बाद में ये सिलाई हटा के। तो यहाँ से अभी हम रफली एक बार ऐसे मोड़ रहे हैं इसको। तो यहाँ से देखिए मैंने कंप्लीट कर लिया है पूरा। दूसरी साइड से भी सेम इसको मोड़ लेते हैं।
और इस डिज़ाइन को आप पूरी बाजू में भी बना सकते हो। मैंने इसको एल्बो तक बना के कंप्लीट किया है। तो देखिए, ये हो गया हमारा यहाँ से कंप्लीट। ठीक है, अभी हम क्या करेंगे कि इस पे देखिए आप चाहें तो बटन भी लगा सकती हैं बीच में, लेकिन ये ऐसे बहुत अच्छा लग रहा है। और जैसे इसकी ब्लैक कलर की सलवार है तो मैचिंग में बनाओगे तो और भी अच्छा लगेगा। ऊपर से अगर छोटा बड़ा लग रहा है तो उसको बराबर कर लीजिए। तो हमारी जो बाजू है तो बाजू बन के तैयार है। ज़रूर बताइएगा कैसी बनी है। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए आप सभी का।